तो क्या दोस्तों आप अपनी गाड़ी के लिए नो एंट्री पास बनवाना चाहते हैं, दिल्ली में रहते हैं और आप एक लोडिंग गाड़ी यानी कि जो माल ढोने वाली गाड़ी होती है वो चलाते हैं और अपनी गाड़ी को किसी भी समय दिल्ली के अंदर चलाने के लिए आप एक नो एंट्री पास बनवाना चाहते हैं। तो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त आशु, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल XYZ sab kuchh। तो दोस्तों आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि नो एंट्री पास बनवाने के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए और कितनी इसमें फीस लगती है, सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दूंगा। और ये जो नो एंट्री पास होता है दोस्तों, ये कहाँ से बनवा सकते हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो पूरा एंड तक जरूर देखना दोस्तों। और लास्ट में आपको दो ट्रिक ऐसी बताऊंगा जो आपके बहुत ही काम आने वाली हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए, अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर इसी प्रकार आरटीओ से संबंधित, दिल्ली ट्रैफिक डिपार्टमेंट से संबंधित और दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से संबंधित समस्त प्रकार की जानकारियां मिलती रहती है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं क्या-क्या इसमें डॉक्यूमेंट चाहिए।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये दिल्ली पुलिस ने एक विज्ञापन दिया है और इस विज्ञापन में आप देख सकते हैं लिखा हुआ apply online no entry zone permission. जी हाँ दोस्तों, अगर आप नो एंट्री जोन में जाना चाहते हैं तो वहाँ के लिए आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ये दोस्तों 15 दिसंबर 2022 से लेकर 14 जनवरी 2023 तक इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ 15 दिसंबर से लेकर 14 जनवरी तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। पूरे साल की आपको no entry permission मिल जाएगी। ठीक है, और यहाँ पे लिखा हुआ अगर आपको कोई दिक्कत होती है, कोई परेशानी होती है तो यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिए हुए हैं, आप इन पे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पे लिखा हुआ है now no need to visit any office. दोस्तों यहाँ पे ये लिखा हुआ है अब आपको किसी भी दफ्तर में जाने की आवश्यकता नहीं है, ये ऑनलाइन no entry permission आपको मिल जाती है, आप इसको ऑनलाइन ले सकते हैं। इसकी जो वेबसाइट है उसके बारे में भी यहाँ पे लिखा हुआ है W W dot Delhi traffic police dot N I C dot in. इस वेबसाइट पे अगर आप जाते हैं तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। आप सारे डॉक्यूमेंट बनवा लीजिए, उसके बाद आप ऑनलाइन इसको जो है अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मैं आपको डॉक्यूमेंट बता देता हूँ कौन-कौन से लगेंगे और कितनी इसमें फीस।
तो दोस्तों अब लगती है।
अब आप डॉक्यूमेंट देख लीजिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको देने पड़ेंगे और फीस कितनी लगेगी, सभी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं notice the following document are required for applying no entry permission 2018। तो दोस्तों यहाँ पे 2018 की ये स्लिप है, लेकिन ये सेम डॉक्यूमेंट लगते हैं, किसी भी ईयर में आप कराएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले जो है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए, जो इसको अप्लाई करेगा उसके ना उसका फोटो होना चाहिए, एक आईडी प्रूफ होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, पर्सनल रिक्वेस्ट लेटर यानी कि फर्म लेटर। दोस्तों ये जो होता है किसी कंपनी में आपकी जो गाड़ी लगी है, किसी दवाई की कंपनी में लगी है या फिर किसी खाने पीने के सामान में लगी हुई है, तो उस कंपनी का एक लेटर होता है, वो अब उस जो कंपनी है वो लेटर हेड पे लिख के देगी। ठीक है, वो लेटर एक होना चाहिए। एक आपके पास कॉन्ट्रैक्ट लेटर होना चाहिए, आपके पास जो परमिट होता है वो होना चाहिए।
आरसी होनी चाहिए आपके पास, गाड़ी की फिटनेस होनी चाहिए, पॉल्यूशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, इंश्योरेंस होना चाहिए, आपकी टैक्स की स्लिप होती है वो कटी हुई होनी चाहिए, आपका टैक्स मतलब कोई भी पेंडिंग में ना हो, सीएनजी जो आपकी सीएनजी सिलेंडर होता है उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, आपकी गाड़ी में स्पीड गवर्नर अगर लगा हुआ है तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको होना चाहिए, आपकी गाड़ी नेशनल परमिट है या स्टेट परमिट है जो भी है उसका परमिट आपके पास होना चाहिए। और एक एफिडेविट बनेगी दोस्तों, जो मैंने आपको बता दी, तीन पेज की एफिडेविट बनेगी, वो कोर्ट में जाएंगे, वो वहाँ से नो बन जाएगी, ठीक है, उसको सारी जानकारी आप दे देंगे। और दोस्तों इसकी फीस की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ रुपये की इसकी फीस लगती है no entry permission की। तो दो सौ रुपये दे के आप इस no entry permission को बना सकते हैं। तो दोस्तों ये दिल्ली ट्रैफिक पुलिस की मैंने वेबसाइट खोली है, इस प्रकार से ये लिंक मैं आपको दे दूंगा, आप खोल लेना, ठीक है। इसको ऊपर करेंगे, थोड़ा सा ऊपर करेंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हो online application for grant of no entry permission, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहीं से आपकी जो नो एंट्री है वो अप्लाई होगी, यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों आपको no entry permission अप्लाई करना नहीं आता तो मैं आपको एक चीज़ पहले बता दूं, यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे नीचे लिखा हुआ सामान्य निर्देश, इस वाले पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक पीडीएफ कॉपी डाउनलोड होगी। मैं बताता हूँ कैसी होगी। जब इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, आप इसे डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद इसे खोल लेना। तो आप इसे जब खोलेंगे तो आप देखेंगे कि पूरी की पूरी यहाँ पे जानकारी दे रखी है कि किस प्रकार से हमें रजिस्ट्रेशन करना और किस प्रकार से हमें no entry permission अप्लाई करनी है। यहाँ पे फोटो के माध्यम से सारी जानकारी इन्होंने दे रखी है। तो दोस्तों आप इस प्रकार से यहाँ से सीख के भी no entry permission बड़ी आसानी से ले सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ इसकी जो डिटेल है, जो डॉक्यूमेंट की डिटेल, वो आपको कहाँ से वाली जो स्लिप है ये अगर आपको चाहिए तो मैं इसका भी लिंक दे दूंगा। वैसे आप वीडियो को रोक के पॉज करके इसको आप बड़ी आसानी से लिख सकते हैं। अगर आप कहोगे तो मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं।
दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि इस no entry permission को बनवाने के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, कितनी फीस लगेगी, कहां से इसे बनवा सकते हैं। चलिए अब आपको मैं एक सीक्रेट ट्रिक बताता हूं जो आपको बहुत ही काम आने वाली है। दोस्तों जो no entry permission है वो ज़्यादातर जो साइबर कैफ़े वाले हैं वो नहीं बनाते हैं, आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। तो आप इसे कहाँ से बनवा सकते हैं? तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर आप बुराड़ी के आसपास रहते हैं जहाँ पे बुराड़ी अथॉरिटी है, दोस्तों अथॉरिटी के बाहर जो कंप्यूटर वाले साइबर कैफ़े वाले तो नहीं होते, जो कंप्यूटर पे ऑनलाइन काम कर देते हैं वो सारे काम उनको आते हैं। तो अगर आप वहाँ पे रहते हैं तो आप बुराड़ी जाके बड़ी आसानी से बनवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, उनको पैसे जो पैसे हैं वो पूरे नहीं देने हैं, कुछ ना कुछ पैसे आप उनके अटका के रखेंगे, ताकि आपका काम वो जल्दी कर दें। क्योंकि दोस्तों वहाँ के जो ये साइबर कैफ़े वाले हों चाहे दलाल हों, काफ़ी ज़्यादा जो है ड्राइवरों को लूटते हैं। तो आपको इससे भी बचना है, अपने पैसे उसको कम देने हैं जिससे वो काम कर दे और बाद में पैसे ना मांगे। सारी बात आपने क्लियर कर देनी है। अब एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, काफ़ी जो लोग हैं वो एफिडेविट को लेकर कंफ्यूज रहते हैं। तो मैं आपको बता दूं, आपको एफिडेविट कोर्ट के बाहर जो बैठे रहते हैं वो बना के दे देंगे एफिडेविट। आपने एफिडेविट दस रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर बनवा लेनी है और उसको पूरी डिटेल बतानी है कि मैंने जो है no entry permission के लिए ये एफिडेविट बनवानी है। तो वो आपको तीन पेज की जो है एक एफिडेविट बना के देगा जिसमें तीन पेज होंगे, तो वही उसमें तीनों पेज अपलोड होंगे। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको समस्त जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा के, ताकि आपको हमेशा इसी प्रकार की जानकारी मिलती रहे। तो मिलते हैं किसी और जानकारी से भरपूर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।